मेरा प्रस्ण है कि जो हम कभी भी मिस हमारे जीवन में विद्धार्थी जीवन में सिख्षा का उद्दिस क्या है आज श्री जी ने हमें बताया सिख्षा का उद्दिस जीवन निर्वाह नहीं जीवन निर्माड है पर आज की समय में जीवन निर्मार इतना कटेन है कि हम उसको करी नहीं सकते और करना भी चाहें तो अनिक बादाएं आएंगी उसके लिए हमें क्या करना होगा बहुत सुन्दर प्रश्ण किया है इस बच्ची ने जीवन के निर्वाः के जिगा जीवन का निर्मान बहुत जरूरी है और ये बच्ची जिस तरीके से बोल रही है आप लोगों बड़ा खुशी होगी क्योंकि ये बच्ची प्रत्वास तली जबलपूर में पॉड़ रही है जीवन का निर्मान सिक्षा से नहीं, सिक्षा के साथ संसकारिश होता है आज कल माबाप अपने बच्चों की अच्छी सिक्षा की बात तो खूब सोसते हैं उनके संसकारों की बात नहीं सोसते हैं जबकि सिक्षित होने से ज़्यादा जरूरी संसकारित होने की है आज की नई पीड़ी को जब तक आप संसकार युक सिक्षा नहीं देंगे तब तक आप उनका भला नहीं कर सकेंगे आज जो समाज में विकृती आ रही है वो संसकार ही नची शिक्षा के परणाम सरूप आ रही है इसलिए बच्चों को अच्छी सिक्षा के साथ अक्षी सिक्षा के साथ अच्छे संसकार जिनमें उन्हें अच्छा बातारन मिले और बहुत अच्छे तरीके से वे अपने जीवन को आगे बढ़ा सके जिस संस्थान में ये बच्ची पढ़ रही है वहां प्रितवास तली में ये अचैरसी के एक बड़ी दूर दर्शी सोच की अभी वेक्ती है जहां बच्चीयों के जीवन का निर्मान हो रहा है ये बच्ची पढ़ लिख करके जिस घर में जाएगी उस घर को सर्ग बना डालेगी इसमें कोशन देनी वहां उनका ऐसा संसकार मिल रहा है ऐसा संसकार सिक्षा तो बहुत मिलती है लेकिन संसकार बहुत अच्छे है वो संसकार मिलने चाहिए आज कहा जाता है ये साक्षरा तेव विपरियन राक्षसा भावनती जो साक्षर है वही राक्षस हो जाते है सिक्षा और संसकार युक्सिक्षा में क्या अंतर है मैं जब पढ़ता था तो मेरे एक सिक्षक थे उन्होंने एक दिन पूछा उन से किसी बच्चे ने पूछा तीन और दो पाँच ही क्यों होते हैं चार या छे क्यों नहीं तेन, दो, पांच ही क्यों होते हैं? चार या छे क्यों नहीं? ये सवाल मैं आप से पूछू क्या जवाब दोगए? मैं पघता था पांचवी क्लास में तब की बात है चौत्थी पांचवी क्लास में तो उन्हों ने तो जवाब दिया आज भी मेरे जहन में है उन्होंने का बिटे जब हम कोई चीज ले तो तीन और दो पांच की जगा च्छा न ले ले और कोई चीज दे तो तीन और दो पांच की जगा चार न दे दे इसलिए तीन और दो पांच होते हैं यह है सिक्षा के साथ संसकार इसलिए संसकार युक्त सिक्षा को जरू दिहान में रखना चाहिए